Students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर 81 विज्ञान सब्जेक्ट की है बेटा, तीन तारीख की है और दसवीं क्लास के बच्चों के लिए है, ठीक है। जिसमें हम कार्बन एवं उसके यौगिक जो चैप्टर है बेटा उसकी रिवीजन कर रहे हैं। उसमें जो आज हमारी वर्कशीट आई है सेकंड, उसमें आज हम जानेंगे कार्बन के अपरूप क्या होते हैं, संतृप्त और असंतृप्त कार्बनिक यौगिक क्या होते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंपॉर्टेंट और अच्छा चैप्टर है बेटा, सबको अच्छे से इसको समझना है। तो देखो कार्बन के अपरूप कौन कौन से होते हैं बेटा, ग्रेफाइट और हीरा, ठीक है। तो कार्बन के अपरूप में एक दूसरे के ऊपर व्यवस्थित षटकोणीय तल बनाते हैं ये ये हम अपनी वर्कशीट में भी कर चुके हैं बेटा। तो आप हो सकेगा तो मैं उसका लिंक आपको नीचे इसके प्रोवाइड करा दूंगी, आप उन वर्कशीट को दोबारा से देखकर भी इस चैप्टर के अच्छे से रिवीजन कर सकते हो। तो एक दूसरे के ऊपर व्यवस्थित षटकोणीय तल होते हैं इसमें, और इसके अंदर दृढ़ त्रिआयामी संरचना होती है, ठीक है। कार्बन के प्रत्येक परमाणु का आबंधन कार्बन के तीन अन्य परमाणुओं के साथ होता है। इसमें क्या होता है बेटा, एक कार जो कार्बन होता है, ठीक है, उस कार्बन के प्रत्येक परमाणु का जो आबंधन होता है वो कार्बन के तीन अन्य परमाणुओं के साथ होता है, ठीक है। जैसे मान लो इसके साथ हो गया और एक इसके साथ हो गया, इस तरीके से तीन के अन्य तीन परमाणुओं के साथ इसका प्रबंधन हो, आबंधन होता है, जिनमें से एक आबंध द्विआबंध होता है, जिसमें एक आबंध बेटा द्विआबंध हो जाता है, ठीक है। वो आप उसमें डायग्राम में अच्छे से समझोगे। फिर चिकना तथा फिसलनशील होता है, और बेटा ये चिकना होता है, आपकी जो पेंसिल होती है उसका जो सुरमा होता है वो भी कैसा होता है, यही होता है, और वो चिकना और फिसलनशील होता है, और ये विद्युत का सुचालक भी होता है, क्योंकि इसमें क्या होता है, मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। उपयोगिता क्या है बेटा इसका, स्नेहक के रूप में, पेंसिल के लेड के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। ये कार्बन के प्रत्येक परमाणु जो है कार्बन के चार अन्य परमाणुओं के साथ आबंधित होते हैं, यानी कि इसमें एकल आबंध होता है, एक कार्बन परमाणु चार कार्बन के साथ जुड़े होते हैं, ठीक है। और सर्वाधिक कठोर होता है ये हीरा, आपको सबको पता है सर्वाधिक कठोर है, और बेटा कुचालक भी होता है, यानी कि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं पाए जाते। उपयोगिता क्या है बेटा, काटने के उपकरण यानी कि शीशे को काटने के लिए, आभूषण आदि में इसका प्रयोग किया जाता है। उसके बाद बेटा संतृप्त और असंतृप्त कार्बनिक यौगिक क्या होते हैं, कार्बन और हाइड्रोजन से जो यौगिक बनते हैं उनको हम कहते हैं हाइड्रोकार्बन, ठीक है। उसमें जो हाइड्रोकार्बन होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, संतृप्त हाइड्रोकार्बन और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन। अब जो संतृप्त हाइड्रोकार्बन होते हैं बेटा, कार्बन परमाणुओं के बीच एकल आबंध होता है। संतृप्त हाइड्रोकार्बन के जो परमाणु होते हैं उनके बीच में क्या होता है, एकल आबंध, यानी कि इन दोनों कार्बन के बीच में एकल आबंध है, ठीक है। और इन एकल आबंध वाले जो कार्बनिक होते हैं या हाइड्रोकार्बन होते हैं उनको हम किस कैटेगरी में रखते हैं, एल्केन की।
उसका सामान्य सूत्र जो है एल्केन को निकालने का वो ये होता है C N H two N plus two. हम इसमें यहाँ पर बेटा एन की वैल्यू वन टू थ्री कितनी भी रख सकते हैं। एन की वैल्यू वन से क्या पता चल रहा है, इसमें एक कार्बन है। जैसे कि मान लो वन पुट की तो क्या आया, एक सी वन हो गया प्लस में एच टू वन प्लस में टू, तो क्या आ गया बेटा सी एच फोर। तो ये हमारा एल्केन आया। और कौन सा एल्केन है, एल्केन का मीथेन, ठीक है। हम मतलब क्या करते हैं बेटा, एल्केन है यानी कि एन लगा देते हैं पीछे हर कैटेगरी के। जब कार्बन की एक होता है तो हम उसको बोलते हैं मिथ। अब मिथ के पीछे हम क्या लगा देंगे, एन, तो क्या बन जाएगा मीथेन, ठीक है। इस तरीके से इनको बनाते, कभी मैं आपको अलग से वर्कशीट में भी समझा दूंगी या वीडियो में। अब यहाँ पर असंतृप्त हाइड्रोकार्बन क्या होते हैं, कार्बन परमाणुओं के बीच द्विआबंध होगा या फिर त्रिआबंध होगा। जैसे ये देखो द्विआबंध है, यहाँ पर देखो ये लगाया नहीं बेटा, त्रिआबंध होगा इसमें, ठीक है। तो त्रिआबंध होता है। तो जो द्विआबंध होता है बेटा उसको एल्कीन बोला जाता है, उसका सामान्य सूत्र ये होता है। और जो त्रिआबंध होता है उसको बोलते हैं एल्काइन, एल्काइन की कैटेगरी में आते हैं वो, और ये इनका सामान्य सूत्र होता है, ठीक है। अब जो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है उनकी इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना क्या होती है और संतृप्त की क्या होती है, तो देखो ये बेटा एथेन है, ठीक है। ये क्या है, एथेन है। एथेन में क्या होता है, मैंने अभी कहा कार्बन जब एक होगा तो क्या होता है, कार्बन जब एक होता है तो मिथ होता है। जब कार्बन की वैल्यू दो होगी यानी कि दो कार्बन होंगे तो उसको बोलते हैं एथ, ठीक है। अब इन दोनों कार्बन के बीच में क्या होगा बेटा, सिंगल आबंध होगा तो एथेन बन जाएगा, जैसे कि ये बना है। तो यहाँ पर देखो ये कार्बन है, ये कार्बन है, इनके बीच में एक आबंध बन रहा है इन दोनों के मिलाने से ये वाला, ठीक है। बाकी सब किससे हैं, इसके जो तीन, ये चार इलेक्ट चार शेयर करता है, साझेदारी करता है, तो एक तो इसने इसके साथ कर लिया, बाकी तीन किसके साथ किया, हाइड्रोजन के साथ। ऐसे ही इसने बाकी तीन हाइड्रोजन के साथ और एक कार्बन के साथ किया, ठीक है। तो यहाँ से हमारा क्या बना, ये एथीन, एथेन बना, ठीक है, सी टू एच सिक्स। तो यहाँ पर हम इसको बनाते कैसे बेटा, सी लिखो पहले फिर सी लिखो। ये चार इलेक्ट्रॉन शेयर करता है तो हम इसके क्या करते हैं, चार इलेक्ट्रॉन ले, ले लेते हैं, ठीक है। देखो आप ऐसे करो, एक ये है, एक इलेक्ट्रॉन इसका, ये एक इसका, एक यहाँ पर है, ओके। ऐसे इसका भी क्या, एक यहाँ है, एक यहाँ है, एक यहाँ और एक यहाँ है। अब ये क्या करेंगे, दोनों आपस में साझेदारी करेंगे तो, और बाकी के जो इलेक्ट्रॉन है वो किसके साथ हो जाएंगे बेटा, ये हाइड्रोजन के साथ एक शेयर कर लेगा, यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन के साथ, यहाँ पर भी एक हाइड्रोजन के साथ, और आपस में तो ये दोनों शेयर कर लेंगे, ठीक है। फिर ये वाला जो, ये वाला इसको ये इस हाइड्रोजन के साथ कर लेगा, यहाँ पर एक और हाइड्रोजन के साथ और यहाँ पर एक और हाइड्रोजन के साथ। इसके दो पूरे हो गए बेटा, इसके भी दो पूरे हो गए और इसके भी दो पूरे हो गए, ठीक है। और ऐसे ही इसके भी दो हो गए, इसके भी दो हो गए पूरे और इसके भी दो हो गए। और कार्बन जो है बेटा उसके क्या होंगे उसके यहाँ से लेकर वन मिनट, ये सारे आप देखोगे, वन मिनट बेटा ये गलत हुआ। तो देखो इस कार्बन के देखोगे आप, इस कार्बन के आठ पूरे हो जाएँगे, ऐसे ही इस कार्बन के आठ पूरे हो जाएँगे। कैसे? चार तो ये थे ही, और एक ये रहा पाँच, और एक ये रहा छः, एक ये रहा सात, और एक ये रहा आठ। इस तरीके से ये क्या कर लेते हैं, ये इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बना देते हैं। यहाँ पर दिख रही है ये दो इलेक्ट्रॉन है बेटा, इन दोनों ने एक बॉन्ड बनाया, इन दोनों ने मिलकर एक आबंध बनाया, इन दोनों ने मिलकर एक आबंध बनाया, इन दोनों ने भी मिलकर एक आबंध बनाया, इधर से इन दो इलेक्ट्रॉन ने मिलकर बनाया, इधर से इन दोनों ने, और इन दोनों ने मिलकर बनाया बीच में, ठीक है। तो ये हमारा आ गया एथेन का बिंदु संरचना, ठीक है। ऐसे ही हम बेटा सी टू एच फोर की बनाते हैं। कैसे? देखो दो कार्बन लिए, दो हैं, उसके बाद चार हाइड्रोजन है, तो मतलब एक कार्बन ने यहाँ शेयर कर लिया, एक यहाँ शेयर कर लिया। बिंदु संरचना से समझते हैं, इसके कितने हैं बेटा, इसमें चार इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। कितने इलेक्ट्रॉन है? चार इलेक्ट्रॉन है, तो दो यहाँ पे शेयर करेगा, ऐसे ये भी दो यहाँ शेयर करेगा, एक यहाँ शेयर कर लेगा और एक यहाँ शेयर कर लेगा। तो यहाँ पर ये एक हाइड्रोजन से शेयर कर रहा है, इधर भी एक हाइड्रोजन से शेयर कर रहा है, इधर भी इस हाइड्रोजन के साथ और इधर भी एक हाइड्रोजन के साथ शेयर करके इसके दो पूरे हो गए, इसके दो पूरे हो गए, इसके भी दो बाह्य कक्ष पूरा हो गया, इसका भी। अब ये बेटा चार इलेक्ट्रॉन, यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन ये रहे, तो ये दो इनके साथ शेयर कर रहा है, ये ये वाला इसके साथ, ये वाला इसके साथ। तो इस कार्बन के कितने आठ होने चाहिए, तो दो और दो चार, पाँच छः सात आठ, ऐसे ही बेटा इस वाले के हो जाएँगे, ठीक है। यानी कि आप ऐसे समझो, अब यहाँ पे ऐसे गोल वाला बनाना बेटा, ये थोड़ा टेढ़ा बन गया, आप इसको गोल बना लेना। तो इस तरीके से इस वाले कार्बन के भी आठ पूरे हो जाएँगे, इसके भी आठ, और इन हाइड्रोजन के दो दो पूरे हो जाएँगे। तो ये बिंदु संरचना हम इस तरीके से बनाते हैं, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पर सी टू एच टू की बनाई हुई है, यहाँ पर तीन आबंध बनेंगे, तीन बॉन्ड शेयर होंगे। यहाँ पर देखो दो इलेक्ट्रॉन ने मिलकर एक आबंध बनाया, दूसरे ने मिलकर एक और बनाया, इधर इससे एक बना, इस वाले से भी एक बना, इस वाले से भी एक बना और इस वाले से भी एक बना, ठीक है। यहाँ पर बेटा ये तीन आबंध बन गए, इधर देखो इन दोनों के मिलने से एक बना और इन दोनों के मिलने से एक बना, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये एथाइन का बन जाएगा बिंदु संरचना, ओके। अब हम करते हैं इसका अभ्यास। हाइड्रोकार्बन क्या है, उदाहरण दीजिए। तो बेटा देखो हाइड्रोकार्बन क्या है, कार्बन और हाइड्रोजन से बने यौगिक को हाइड्रोकार्बन कहते हैं। उदाहरण के लिए सी एच फोर ये लिख सकते हो, ठीक है, उदाहरण सी एच फोर हो गया। उसके बाद बेटा नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत का सुचालक, हीरा या ग्रेफाइट? तो बेटा ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है, क्यों है? क्योंकि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। तो आप क्या लिखोगे, आप इसमें लिखोगे बेटा कि ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है। वन मिनट, आप इसमें लिखोगे ग्रेफाइट विद्युत का सुचालक है क्योंकि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं। ओके, इसको मैं बड़ा कर देती हूँ ताकि आपको दिख जाए। उसके बाद बेटा यहाँ पर देखो नेक्स्ट है फुलरीन क्या है, यह कार्बन के अन्य अपरूपों से किस प्रकार भिन्न है। तो बेटा देखो फुलोरीन क्या है, कार्बन का ही अपरूप है, अन्य वर्ग है, लेकिन ये यह बाकी कार्बन के अन्य अपरूप से भिन्न है क्योंकि सबसे पहले यहाँ पे कार्बन आएगा, सबसे पहले कार्बन सिक्सटी की पहचान की गई जिसमें कार्बन के परमाणु फुटबॉल के रूप में व्यवस्थित होते हैं। ठीक है, इसका आकार, इसका आकार अमेरिकी आर्किटेक्ट बकमिंस्टर, ये फुलर है बेटा, ठीक है, कूलर नहीं है, फुलर द्वारा डिजाइन किए गए जियोडिसिक गुंबद के समान लगता है, इसलिए इस अणु का नाम फुलरीन रखा गया। ठीक है, तो ये हम अपनी वर्कशीट में भी कर चुके हैं, पहले तो आपने लिख रखा होगा वर्कशीट का। थर्ड है बेटा, फोर्थ है एथाइन कार्बन व हाइड्रोजन का एक क्या है, संतृप्त है या असंतृप्त। तो एथाइन बेटा असंतृप्त यौगिक है जिसमें कार्बन के अणुओं की संख्या कितनी होती है बेटा, इसमें कार्बन के अणुओं की संख्या है, तो एथाइन में कार्बन के अणुओं की संख्या दो होगी बेटा, कितनी होगी, दो होगी। अभी हमने एथेन करा था ना सी टू, तो एथाइन में भी सी टू आएगा। ठीक है, जैसे यहाँ पर देखो तुम, ये रहा एथाइन सी टू, कार्बन के दो अणु हैं। ठीक है, उसके बाद एल्कीन, एल्काइन व एल्कीन के सामान्य सूत्र लिखिए। तो बेटा देखो एल्कीन का क्या है, ये एल्कीन एल्कीन दो बार पूछा, ये एल्केन है, यहाँ पर क्या है, एल्केन। तो बेटा एल्केन यहाँ पर क्या होगा, और बेटा ये बात और ध्यान रखना, कार्बन के अणु, ठीक है, कार्बन का अणु तो क्या होगा, जैसे कि दो ने मिलकर एक बना दिए, कार्बन का एक अणु है, तो ये देखेंगे तो एक ही अणु है, ये कार्बन का परमाणु होता है, लेकिन यहाँ पर परमाणु लिख लेना, परमाणु की संख्या कितनी होगी, दो। ठीक है, दो कार्बन मिलकर बना रहे हैं। एल्केन का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, C N H two N plus two. Alkyne का क्या होता है बेटा, C N H two N minus two. Alkene का क्या होता है, C N H two N. ठीक है, ये इनके सामान्य सूत्र हैं। अब संतृप्त और असंतृप्त हाइड्रोकार्बन में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो बेटा देखो अंतर स्पष्ट आप यहाँ से कर दोगे, संतृप्त में कार्बन परमाणु के बीच एकल आबंध होता है, असंतृप्त में द्वि और त्रिआबंध होता है, ये आप दिखा दोगे, ये इनके सामान्य सूत्र दिखा दोगे, और इसको इस सामान्य सूत्र से जो मिलेंगे यौगिक उनको एल्कीन बोला जाता है, इससे मिलेंगे एल्काइन, और इस वाले से मिलने वालों को एल्केन बोला जाता है। उसके बाद बेटा नेक्स्ट क्या है, निम्नलिखित में इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाइए। तो निम्नलिखित की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनानी है हमें। तो देखो बेटा सी एच फोर है पहले, क्या है? सी एच फोर। तो यानी कि एक कार्बन है यहाँ पर, इसके चार इलेक्ट्रॉन बेटा क्या होंगे? शेयर होंगे। चार तो इसके होते हैं बाह्य कक्ष में। अब इसको मतलब क्या, चार और चाहिए तो क्या करेगा? एक इस हाइड्रोजन के साथ शेयर कर लेगा तो दो हो गए, एक इस हाइड्रोजन के साथ शेयर कर लेगा, एक इस हाइड्रोजन के साथ कर लेगा और एक इस हाइड्रोजन के साथ शेयर कर लेगा। यहाँ से बेटा इसके पूरे हो गए, यहाँ से इसके पूरे हो गए, ऐसे इसके और इस हाइड्रोजन के भी सारे कक्ष पूरे हो गए। अब कार्बन के बेटा, कार्बन के देखो पूरा सर्कल आप अच्छे से बना लेना, तो ये कार्बन के पूरे हो गए आठ। देखो दो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। तो ये होगी सी एच फोर की। उसके बाद बेटा हम करते हैं एच टू ओ की। तो देखो एच टू ओ में देखो पहले एच टू ओ, तो जो सिंगल होता है उसको हम बीच में लिख लेते हैं। अब ऑक्सी हाइड्रोजन के क्या हो गए, मतलब इन दो के साथ बनाएगा तो एक हाइड्रोजन में होता है। ऑक्सीजन में बेटा कितने होते हैं बाह्य कक्ष में? छः इलेक्ट्रॉन होते हैं, दो दो चार, एक इधर शेयर कर लिया, एक इधर शेयर कर लिया। तो देखो बेटा छः तो ये थे इसके, और एक ये सातवां और एक ये आठवां, तो पूरे हो गए। पहले हाइड्रोजन का कंप्लीट कर लेते हैं इधर से। ऑक्सीजन का बेटा क्या हो जाएगा, ये ऑक्सीजन का बन गया, ये इसकी इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना हो गई। अब हम करेंगे कार्बन डाइऑक्साइड की। तो कार्बन डाइऑक्साइड में बेटा कार्बन सिंगल है तो इसको बीच में लिखा, दो ऑक्सीजन है तो इधर लिख लिए। अब इसमें कार्बन में कितने होते हैं बेटा, चार होते हैं, लेकिन ये शेयर इन दो के साथ कर रहा है तो कितने कितने की करेगा, दो दो की शेयरिंग करेगा, ठीक है। ऑक्सीजन में कितने होते हैं बेटा, ये बिंदु से दिखाएंगे हम अलग दिखाने के लिए, ठीक है, किसी को किसी से भी दिखा सकते हो आप। तो दो और दो चार ये हो गए, दो इधर शेयर कर लिए इसने, ऐसे इसने भी इधर शेयर कर लिए। तो अब यहाँ पर देखो इस वाले का तो पूरा हो गया, ऐसे इस ऑक्सीजन के भी आठ पूरे हो गए, और कार्बन के भी बेटा देखो आप ये ये कार्बन के भी पूरे हो गए, ठीक है। उसके बाद हम करते हैं बेटा C three H six, C three H six यानी कि तीन कार्बन है बेटा। अब इसमें क्या करेंगे, सी थ्री एच सिक्स दिया हुआ है तो आपको यहाँ पर देखना ये क्या है, तीन है कार्बन के परमाणु। जब कार्बन के परमाणु तीन होते हैं तो इसका मतलब वो क्या होता है, प्रो, ठीक है। और बेटा ये क्या है हमारा, प्रोपीन है, ठीक है। प्रोपीन क्यों है, क्योंकि ये किस फॉर्मूले से निकाला गया है, C C N H two N. आप इसमें तीन वैल्यू पुट करो तो यहाँ से आपका क्या आएगा, सी थ्री एच सिक्स। तो अब इसका मतलब क्या होगा बेटा, इसका इसमें क्या होगा, दो बॉन्ड, द्विआबंध बनेगा एक कार्बन के बरम उसमें बीच में, ठीक है। तो यानी कि दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा एक के साथ, हमने कर लिया ऐसे, ठीक है। <clears throat> उसके बाद क्या है बेटा, एक के साथ ये सिंगल आबंध बनाएगा, ये बना दिया इसने।
अब यहाँ पर देखो इसके एक, दो, तीन तीन हुए हैं तो एक और बनाना पड़ेगा, यानी कि एक इसने अपना कहाँ शेयर कर लिया, नीचे एक हाइड्रोजन से शेयर कर लिया। इसने बेटा यहाँ पर दो ही शेयर किए तो ये अपना एक और क्या करेगा, इधर से हाइड्रोजन के साथ शेयर कर लेगा, इधर से एक और अपना हाइड्रोजन के साथ शेयर कर लेगा। चारों शेयर हो गए, इसके भी चारों शेयर हो गए, इसके बेटा अब इसके चारों शेयर हो गए, तो यहाँ पर ये हाइड्रोजन से करेगा, इधर ये हाइड्रोजन से कर लिया, इधर से भी ये हाइड्रोजन से कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पर देखो छः तो हमारे हाइड्रोजन हो गए और छः ही हमारे क्या हो गए, इलेक्ट्रॉन हो गए। तो यहाँ पर हम इसको जोड़ देते हैं, ये इसको जोड़ दिया, यहाँ से इसके पूरे हो गए, इस हाइड्रोजन के पूरे हो गए, इसके भी पूरे हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर बेटा देखो इस वाले कार्बन के दो दो, देखो दो दो चार, दो छः और दो आठ, ठीक है। ऐसे ही इस वाले के देखो ये चार तो हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो देखो दो दो चार, दो छः और दो आठ, इसके भी पूरे हो गए। तो ये हमारा इसका बना। अब इसको आप वैसे बना के दिखाओगे तो देखो ये बनेगा एच एच एच, और यहाँ से भी क्या बनेगा एक, यहाँ से सी के साथ हो जाएगा, इधर दो बॉन्ड इसके साथ शेयर होंगे। यहाँ पर देखो बेटा ये दो बिंदु हो गए, यहाँ पर एक एच बन गया और यहाँ पर ये एक एच बन गया, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे क्या हो गए, यहाँ पर भी बेटा एक एच है, ये हमारा सी थ्री एच सिक्स का इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बन गई। ओके, उम्मीद करती हूँ बेटा आपको ये समझ आ गई होगी। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, और अगर आपको इसको प्रैक्टिस करना है तो अच्छे से सभी की करना, आपके सपोर्ट मटेरियल और हर जगह पर मिल जाएंगे, इनको अच्छे से प्रैक्टिस करना है आपको, ठीक है। फिर भी कोई डाउट रहे तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना बेटा। इस वीडियो में इतने, अपना नेक्स्ट टॉपिक जो होगा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.